नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपको स्वागत करता हूं इस वीडियो में। देखिए, ये वीडियो अभी मैं क्यों बना रहा हूँ, स्पेक्ट्रम एलोकेशन की न्यूज सुन रहे हैं। मार्च 2021 में गवर्नमेंट लगभग 2300 मेगाहर्ट्ज का स्पेक्ट्रम एलोकेशन करने वाली है। तो अब आप में से बहुत सारे लोग ये सोचते होंगे कि स्पेक्ट्रम एलोकेशन क्या है। वैसे तो एडिटोरियल एनालिसिस और करंट अफेयर्स दोनों जगहों पे मैंने इस टॉपिक के बारे में बात की है, बट ओवरऑल पूरी तरीके से इस टॉपिक को समझने के लिए इस वीडियो को मैं दो भागों में तोड़ूंगा। पहला पार्ट है व्हाट इज स्पेक्ट्रम, दूसरा पार्ट है स्पेक्ट्रम का ऑक्शन किस प्रकार से किया जाता है, स्पेक्ट्रम का अलॉटमेंट किस हिसाब से किया जाता है, फ्रीक्वेंसी मतलब कि भैया मेगाहर्ट्ज में अगर आप स्पेक्ट्रम को एलोकेट कर रहे हो तो भाई मतलब आप कुछ फ्रीक्वेंसी की वेव्स को एलोकेट कर रहे हो, और उससे एक्चुअली में होगा क्या, फ्रीक्वेंसी का क्या रोल है, कैसे ये फ्रीक्वेंसी एक खाली एयर स्पेस को इंपॉर्टेंट बना देती है, कैसे उस खाली एयर स्पेस की रेडियो वेव्स को उसकी फ्रीक्वेंसी के हिसाब से अलग-अलग चीजों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये पहली वीडियो में देखेंगे और इस बेस के आधार पे अगली वीडियो में हम लोग टू जी, थ्री जी, फोर जी और फाइव जी टेक्नोलॉजी को समझने की कोशिश करेंगे। इंडिया में जो स्पेक्ट्रम ऑक्शंस हुए उनकी हिस्ट्री समझने की कोशिश करेंगे। लेटेस्ट न्यूज क्या चल रही है स्पेक्ट्रम एलोकेशन पे उसको समझने की कोशिश करेंगे। स्कैम्स का, टेलीकम्युनिकेशन स्कैम, जो स्पेक्ट्रम एलोकेशन में जो स्कैम हुआ है इसका इंडिया का क्या नुकसान हुआ है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो बेसिकली स्पेक्ट्रम है क्या? Spectrum is basically a range of radio waves that are used for communication purposes. Communication purposes के लिए रेडियो वेव्स का प्रयोग किया जाता है। इन रेडियो वेव्स का प्रयोग आपके स्मार्टफोन पे एक फोन आया तो आपको आवाज सुनाई पड़ रही है तो रेडियो वेव्स की वजह से सुनाई पड़ रही है। आपके फोन पे जो इंटरनेट चल रहा है वो इंटरनेट रेडियो वेव्स की वजह से चल रहा है। FM radio broadcast, AM radio broadcast, ये आपको रेडियो वेव्स की सुनाई, ये रेडियो की वजह से सुनाई दे रहा है, रेडियो वेव्स की वजह से। वाईफाई, अगर आपने घर में ब्रॉडबैंड वाईफाई लगा रखा है तो वो भी रेडियो वेव्स हैं। ब्लूटूथ जो आपके फोन में वो भी रेडियो वेव्स हैं। अगर आप एप्पल आईफोन इस्तेमाल करते हैं तो उसमें एयर ड्रॉप का फीचर होता है, वो भी रेडियो वेव्स है। एक ऐप आती थी शेयरइट नाम की, उसको बैन कर दिया गया था, चाइनीज ऐप है। शेयरइट इसलिए फेमस थी क्योंकि वो डाटा को बहुत तेजी से ट्रांसफर करती थी एक Android to another Android phone, तो वो भी रेडियो वेव का इस्तेमाल करती थी। In fact in radio waves की मदद से एक चीज तो हमको समझ में आ गई कि हम लोग डाटा ट्रांसमिट करते हैं और इस डाटा को ट्रांसमिट करने के लिए हमको एक मशीन चाहिए। तो मशीन यहां पे क्या नजर आई, तो smartphone is a potent machine. तो स्मार्टफोन स्मार्टफोन क्यों है? क्योंकि स्मार्टफोन एक रेडियो वेव से डाटा रिसीव कर सकता है और उसी रेडियो वेव के थ्रू अपने अंदर का डाटा दूसरे को भेज सकता है। तो बेसिकली स्मार्टफोन कौन सी टेक्नोलॉजी का स्मार्टफोन है, वो टू जी टेक्नोलॉजी का है, थ्री जी टेक्नोलॉजी का है, फोर जी का है, फाइव जी का है, ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि उस स्मार्टफोन के अंदर जो मॉडम है वो कौन से प्रकार की फ्रीक्वेंसी पे काम करता है, और उस स्मार्टफोन के अंदर जो टेक्नोलॉजी है, उस टेक्नोलॉजी को किस प्रकार से आप इस्तेमाल कर रहे हो, यानी कि वो जो रेडियो वेव्स आए हैं, क्या उस रेडियो वेव्स को आप वॉइस में बदल सकते हो, क्या उस रेडियो वेव्स के थ्रू जो मैसेज आया है उसको एसएमएस के फॉर्म में बदल सकते हो, वेब पेज में बदल सकते हो। तो ये सारी टेक्नोलॉजीज स्मार्टफोन के अंदर होती हैं। रेडियो वेव्स के थ्रू जो भी इंफॉर्मेशन एक स्मार्टफोन में आई, उसको डेसिफर करके ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में एक ह्यूमन के सामने लेके आना जो इस पर्टिकुलर स्मार्टफोन को इस्तेमाल कर रहा है, बेसिकली यही तो स्मार्टफोन की खासियत है। लेकिन पीछे से जादू कौन कर रहा है? पीछे से जादू कर रही है रेडियो फ्रीक्वेंसी। तो रेडियो फ्रीक्वेंसी एक बहुत बड़ा रिसोर्स है, एक ऐसा रिसोर्स जो सामने सामने दिख नहीं रहा है रिसोर्स है, बट बहुत पैसे वाला रिसोर्स है। और ये जो स्पेक्ट्रम है ना, बेसिकली ये रेडियो फ्रीक्वेंसी ही है। ये रेडियो फ्रीक्वेंसी बहुत बड़े बैंड में होती है, 900 मेगाहर्ट्ज से आप ऊपर 30 गीगाहर्ट्ज तक चले जाओ तो बहुत बड़े बैंड में होती है ये स्पेक्ट्रम, ये रेडियो फ्रीक्वेंसीज। तो ओवरऑल जो पूरा रेडियो फ्रीक्वेंसी का बैंड है, इसको आप बोलते हो स्पेक्ट्रम। इस स्पेक्ट्रम को एलोकेट किया जाता है मोबाइल की इंडस्ट्री को, यानी टेलीकम्युनिकेशन इंडस्ट्री को। तो एयरटेल, जियो, ये सब जो अपने नेटवर्क चला रहे हैं ना, इनके पास स्पेक्ट्रम एलोकेटेड है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से। उनके दम पे ही आपके फोनों में सिग्नल आ रहे हैं एयरटेल और जियो के। आप कोई भी नेटवर्क इस्तेमाल कर रहे हो, उसमें जो सिग्नल आ रहे हैं ना, वो उस, वो सिग्नल किसी एक पर्टिकुलर बैंड के थ्रू ही आ रहे हैं, जो बैंड सरकार ने इन कंपनियों को एलोकेट करके रखा गया है। ये जो स्पेक्ट्रम है एक सोवरेन एसेट है। दुनिया भर की जो गवर्नमेंट्स हैं या फिर डेजिग्नेटेड नेशनल रेगुलेटरी अथॉरिटी है, ये लोग स्पेक्ट्रम एलोकेशन करते हैं और इसके चलते दुनिया भर की सरकारों को अच्छा खासा पैसा मिलता है। इसलिए सरकार इसका लाइसेंस बांटती है और इससे सरकार को बहुत पैसा मिलता है। इंडिया में टेलीकॉम लाइसेंसेस को मैनेज करने के लिए जो अथॉरिटी है वो है TRAI, telecom regulatory authority of India. Next चीज पे चलते हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल कर लीजिए। अगर आप मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो चैनल पे ज्वाइन बटन दबा के देख सकते हैं, आपको कुछ और एक्सेस मिल जाएंगे, मेरी हेल्प भी हो जाएगी। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डाउट जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। तो बेसिकली स्पेक्ट्रम हमने देखा क्या है, स्पेक्ट्रम में है क्या भाई, एयर वेव्स है, रेडियो वेव्स कह लीजिए, एयर वेव्स कह लीजिए, कुछ भी बोल लीजिए। इन वेव्स के थ्रू ट्रेवल करती है क्या, एनर्जी। और जब वेव्स के थ्रू एनर्जी ट्रेवल करती है तो उसको एक और नाम दिया जाता है जिसका नाम है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। अब बात यह है कि ये जो वेव है ना, ये बहुत अलग-अलग फ्रीक्वेंसी में ट्रेवल करती है, ठीक है। जब भी वेव की बात आती है तो भाई उसमें वेव लेंथ आ जाती है, एम्पलीट्यूड आ जाता है। वेवलेंथ, एम्पलीट्यूड, किसी भी एक वेव को डिसाइड, डिफाइन करता है उसका एम्पलीट्यूड और वेवलेंथ। लेकिन ये थोड़ा टेक्निकल हो गया, थोड़ा फिजिक्स में घुसे हम लोग, फिजिक्स में नहीं घुसते हैं। बेसिक तरीके से स्पेक्ट्रम आपको समझाना है तो फिजिक्स में बिना घुसे समझाना ये मेरे लिए एक चैलेंज है, ठीक है, मैं आपको समझाता हूं। चलिए, सारी फ्रीक्वेंसी की रेंजेस आप एक जगह करके रख दो तो वो हो गया स्पेक्ट्रम। और अलग अलग फ्रीक्वेंसी के हिसाब से टीवी, रेडियो, जीपीआरएस की सिग्नल्स को ब्रॉडकास्ट किया जा सकता है। अगर आपको याद हो दोस्तों, अभी से सात आठ साल पहले आप चले जाइए तो फोन जब आते थे ना तो एक सवाल होता था नॉर्मली लोगों का कि अरे भाई कौन सा फोन लिया, जीएसएम वाला लिया या सीडीएमए वाला लिया। दो प्रकार की मोबाइल फोन की टेक्नोलॉजी आज से कुछ आठ नौ साल पहले फेमस थी। एक थी GSM, global system for mobile communication, एक थी CDMA, code division multiple access. बस दोनों में एक ही फर्क है। जीएसएम जो फोन होता है ना, उसके अंदर आप कोई भी सिम कार्ड लगा के चला सकते हो, चाहे वो वोडाफोन का हो चाहे एयरटेल का हो। सीडीएमए में जो फोन होता है ना, वही नेटवर्क के साथ जुड़ा हुआ होता है। आज की डेट में भी सीडीएमए चलता है, लेकिन आज की डेट में सबसे ज्यादा फेमस कौन है, तो जीएसएम है। तो आपके पास एक एप्पल आईफोन है, एप्पल आईफोन के अंदर आप किसी भी कंपनी का सिम लगा दीजिए, चलने लगेगा। तो कौन सी टेक्नोलॉजी, जीएसएम हो गई। मान लीजिए कोई एक ऐसा एप्पल आईफोन बना जिसमें आपको सिम लगाने की जरूरत ही नहीं है, एप्पल ने अपना खुद ही भाई मान लीजिए टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क फैला दिया और उस टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क के चलते अपने नेटवर्क, अपने फोन को उससे जोड़ दिया, तो ये क्या हो जाएगा, सीडीएमए। तो मतलब कि एक फोन में सिम डालने की जरूरत नहीं, वो फोन केवल एक ही नेटवर्क पे चलेगा, तो वो हो जाएगा सीडीएमए। और एक फोन के अंदर आप अलग-अलग सिम लगा के कोई भी नेटवर्क चलाओ तो वो हो जाएगा जीएसएम। ऑब्वियसली जीएसएम बहुत ज्यादा फेमस है, जीएसएम सबसे ज्यादा डिमांड में है, मैक्सिमम मार्केट जीएसएम का ही है। अब अगर पहले की बात की जाए दोस्तों, तो ज्यादातर जो रेडियो स्पेक्ट्रम होता था ना, वो एलोकेट किया जाता था डिफेंस सेक्टर को। लेकिन बाद में सरकारों को समझ में आया कि भाई चूंकि मॉडर्न वेज ऑफ लिविंग बढ़ रहे थे, ठीक है, लोगों की इंटरकनेक्टिविटी थ्रू इंटरनेट दुनिया भर में बढ़ रही है, तो कहीं ना कहीं पब्लिक यूज बढ़ रहा है नई सर्विसेज का, इंटरनेट का, फोन का। तो ऐसे में नई सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए ओटीटी प्लेटफॉर्म्स, अभी नेटफ्लिक्स, अमेजॉन जैसे प्लेटफॉर्म्स पे आप जबरदस्त डाटा स्ट्रीम करते हो। आप सोचिए, मैं ये जो वीडियो आपके लिए बना रहा हूं, एक पंद्रह मिनट की जो मैं वीडियो आपके लिए बनाता हूं, वो दो जीबी में बनती है, ठीक है। टू जीबी की वीडियो को यूट्यूब में अपलोड करना आसान काम नहीं है। अगर आपके पास एक अच्छा इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो भैया रात में लगा दो और सो जाओ, सुबह तक अपलोड हो जाएगी, इतने बुरे हालात हैं। लेकिन आज की डेट में वाईफाई और जबरदस्त लेवल के इंटरनेट कनेक्शन आ गए हैं कि वीडियो झट से अपलोड होती है। कहीं ना कहीं रेडियो वेव्स और स्पेक्ट्रम उसमें एक रोल प्ले करते हैं। ओके, हालांकि मैं तो ब्रॉडबैंड फाइबर यूज करता हूं, खैर वो एक अलग चीज है, मैं आपको बस एक एग्जांपल बता रहा हूं। आज की डेट में जो डाटा यूजेज है लोगों का, जिस हिसाब के इंटरनेट पैकेट्स का कंजम्पशन होता है वो बहुत ज्यादा है। तो ऐसे केसेस में सरकार को भी लगा कि जब internet consumption, data consumption, voice services, ये सब चीजें बढ़ रही हैं, तो कहीं ना कहीं ये जो टेलीकम्युनिकेशन कंट्रीज कंपनीज हैं, इनको ज्यादा फ्रीक्वेंसी प्रोवाइड करना चाहिए। मतलब जो स्पेक्ट्रम की रेंज, जो एयर वेव्स में रेडियो वेव्स की जो रेंज है, वो इनको ज्यादा एलोकेट करना चाहिए। और इससे सरकारें भाई पैसा कमा सकती हैं, दुनिया भर में सरकारें पैसा कमा रही हैं, तो Indian government is no auction, no exception. तो इंडियन गवर्नमेंट भी ऑक्शन करती है स्पेक्ट्रम का।
तो एक स्पेक्ट्रम ऑक्शन में होता क्या है? It is basically a process whereby a government uses an auction system to sell the rights, licenses to transmit signals over specific bands of the electromagnetic spectrum and to assign scarce spectrum resources. कहने का मतलब क्या है कि देखिए फ्रीक्वेंसीज लिमिटेड है, तो भाई 900 से 30 गीगाहर्ट्ज, अब 900 मेगाहर्ट्ज से 30 गीगाहर्ट्ज वैसे तो एक बहुत बड़ी रेंज है दोस्तों, बट है तो लिमिटेड ना, ऐसा तो है नहीं कि अनलिमिटेड है कि आप आगे बढ़ते ही जा रहे हो बढ़ते ही जा रहे हो। तो ये नेचुरल रिसोर्सेज हैं और इन नेचुरल रिसोर्सेज को एलोकेट करके सरकार पैसा कमा सकती है। ऑब्वियस सी बात है, इन नेचुरल रिसोर्सेज में एक बहुत बड़ा हिस्सा डिफेंस सेक्टर को भी सीधे सीधे एलोकेटेड होगा, क्योंकि उससे भाई हमारे देश की इंटरनल सिक्योरिटी और एक्सटर्नल सिक्योरिटी को मेंटेन किया जाता है, बट बाकी हिस्सा जरूर टेलीकॉम कंपनीज को बांटा जा सकता है। ये जो स्पेक्ट्रम है, इन स्पेक्ट्रम में जो रेडियो वेव्स घूमती हैं वो हर जगह जाती हैं, हर जगह पे उनका एक्सेस है, कोई दीवार कोई भी चीज उनको रोक नहीं सकती। हमारे शरीर के अंदर से ना जाने कितनी रेडियो वेव्स लगातार पास हो रही है। मैंने अपने घर में वाईफाई लगा रखा है, मेरे फोन में जो रेडियो वेव्स के सिग्नल आ रहे हैं वो मेरी बॉडी, आपकी बॉडी, जहां जहां पे भी आप हो, आपकी बॉडी के अंदर से अनगिनत रेडियो वेव्स निकल रही हैं हर सेकंड। ठीक है, आपको नहीं पता चल रहा है, कहीं ना कहीं ये नुकसान नहीं करती हैं। ओके, नुकसान करती होती तो अब तक सारे लुढ़क गए होते, खैर वो एक अलग चीज है। अब बात यह है कि भाई ये जो अलग-अलग फ्रीक्वेंसी है, ये अलग-अलग फ्रीक्वेंसी अलग-अलग टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क को एलोकेटेड है। एक ऑर्गेनाइज तरीके से चीजों को एलोकेट करके रखा गया है। तो रिलायंस को, जियो को, एयरटेल को, अलग-अलग जो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, आइडिया, एस्सार, इन सबको अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज अब अलॉट की गई हैं और वो अपनी फ्रीक्वेंसी में अपने रेडियो वेव्स को प्रोपोगेट करते हैं। और उनको जो फ्रीक्वेंसी अलॉट की गई है ना, जो उन्होंने खरीदी है, उसमें कोई दूसरा नेटवर्क अपने रेडियो वेव्स को प्रोपोगेट नहीं कर सकता। अगर एक ही फ्रीक्वेंसी बैंड में अलग-अलग टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क्स अपने अपने रेडियो वेव्स को प्रोपोगेट करने लगेंगे तो केओस फैल जाएगा। आपको फोन पे आवाजें सुनाई पड़नी बंद हो जाएंगी, केवल खर्र खर्र की आवाज सुनाई देगी। तो अगर मीनिंगफुल कम्युनिकेशन करना है तो एक टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क को एक फ्रीक्वेंसी बैंड एलोकेट करना पड़ेगा और उस फ्रीक्वेंसी बैंड में केवल वही टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क ऑपरेट करेगा। इसीलिए भाई स्पेक्ट्रम को अलग-अलग बैंड में डिवाइड कर रखा है गवर्नमेंट ने। जैसा कि एक हाईवे होता है ना, एक बड़ा सा हाईवे है, हाईवे को फोर लेन बना दिया, थ्री लेन बना लिया और हर लेन में रोड अपने हिसाब से चल रही है, अलग-अलग ट्रैफिक चल रहा है। उसी प्रकार से आप ये जो एयर बैंड स्पेक्ट्रम है इसको एक बड़ा हाईवे मान लीजिए, जिसको छोटे-छोटे बहुत से हिस्सों में तोड़ रखा है और उनमें बैंडों को एलोकेट कर रखा है अलग-अलग टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर्स के प्रोवाइडर को। समझ गए? तो एक बड़े हाईवे में जैसे कि रोडों को छोटा-छोटा बांट के टू व्हीलर्स के लिए बना दिया, थ्री व्हीलर्स के लिए बना दिया, बड़े साइज के व्हीकल्स के लिए बना दिया, उस प्रकार से आपने एयर वेव्स को भी तोड़ के अलग-अलग टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क में बांट दिया। अब जब स्पेक्ट्रम का अलॉटमेंट होता है दो प्रकार से होता है, एक होता है पेड अलॉटमेंट, एक होता है अनपेड अलॉटमेंट। अभी यहां पे दोस्तों देखिए, इतना अंदर घुसना जरूरी है या नहीं है पता नहीं, बट चलिए ठीक है, मैं आपको थोड़ा कंसेप्ट समझा रहा हूं, तो कंसेप्ट में थोड़ी डिटेल आ जाती है। तो स्पेक्ट्रम का अलॉटमेंट दो प्रकार से होगा, पेड और अनपेड। पेड अलॉटमेंट में आपको अपलिंक और डाउनलिंक दोनों की फ्रीक्वेंसी एलोकेट की जाएगी। अपलिंक की फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है कि आपकी तरफ से कोई डाटा गया टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क के पास, तो ये हो गया अपलिंक। टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क की तरफ से आपके पास कोई डाटा आया तो होगा डाउनलिंक। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझाता हूं, आप यूट्यूब देख रहे हो, ठीक है भाई, मैं यूट्यूब देख रहा हूं अपने फोन से, तो यूट्यूब में मैंने मान लीजिए कोई एक वीडियो देखी, अक्षय कुमार की मैंने कोई एक वीडियो मूवी देखी यूट्यूब पे, तो वो तो यूट्यूब के सर्वर पे पड़ी है। अभी यूट्यूब के सर्वर से वो डाटा मैं अपने फोन में ट्रांसमिट कर रहा हूं, तभी तो वो मूवी मेरे फोन में चल रही है। तो इसको आप बोल सकते हो डाउनलोड, जिसको यहां पे बोला गया है डाउनलोड, यानी टेलको से डाटा मेरे पास आ रहा है, तो ये हो गया डाउनलोड या फिर डाउनलिंक। वहीं पे मान लीजिए मैंने आपके लिए ये वीडियो बनाई स्पेक्ट्रम अलॉटमेंट की और मैं इसको अपलोड कर रहा हूं यूट्यूब पे। जब मैं अपलोड कर रहा हूं यूट्यूब पे तो मैं अपने फोन से ये डाटा भेज रहा हूं टेलीकम्युनिकेशन के पास, तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं अपलोड कर रहा हूं, जिसको मैं बोलूंगा अपलिंक। समझ गए? तो भाई पेयर्ड स्पेक्ट्रम अलॉटमेंट जब होता है ना, तो पेयर्ड स्पेक्ट्रम अलॉटमेंट में अपलिंक और डाउनलिंक की अलग अलग फ्रीक्वेंसी अलॉट की जाती है। तो फॉर एग्जांपल मान लीजिए एक पेयर्ड 900 मेगा हर्ट्ज का स्पेक्ट्रम का एलोकेशन किया डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन में, तो उस केस में डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन अपलिंक के लिए हो सकता है आपको 890 मेगाहर्ट्ज से 915 मेगाहर्ट्ज की बैंड दे दे, और डाउनलोड में आपको डाउनलोड में आपको 935 मेगाहर्ट्ज से 960 मेगाहर्ट्ज का दे दे। अब आप समझ गए ना बात को दोस्तों। देखिए एक पर्टिकुलर रेंज ऑफ मेगाहर्ट्ज में आप या तो अपलोड कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। यानी कि मान लीजिए ये जो जियो का सिम आप इस्तेमाल करते हो, उस जियो के सिम में जब आप यूट्यूब चलाते हो, डाटा टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क से अपने फोन में ट्रांसफर कर रहे हो, तो वो एक अलग बैंड ऑफ फ्रीक्वेंसी में हो रहा है। और जब आप खुद कुछ अपलोड करके, या आपने कमांड दिया कि गूगल डॉट कॉम खोलो, तो आपने कमांड दिया तो ये कमांड गई ना टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क के पास, तो वो जो कमांड गई वो दूसरे फ्रीक्वेंसी में गई है। तो भाई मतलब किस फ्रीक्वेंसी से अपलोड वाला डाटा जाएगा और किस फ्रीक्वेंसी से डाउनलोड वाला डाटा आएगा, ये फ्रीक्वेंसीज अलग-अलग होती हैं, ठीक है। पेयर्ड अलॉटमेंट ऑफ स्पेक्ट्रम में ये फ्रीक्वेंसीज अलग-अलग अलॉट की जाती हैं। लेकिन जब बात होती है अनपेयर्ड अलॉटमेंट में, तो अनपेयर्ड अलॉटमेंट में एक particular set of continuous frequencies को एलोकेट कर दिया जाता है और ऑपरेटर अपने हिसाब से फ्रीक्वेंसी डिसाइड कर सकता है। तो अगर पेयर्ड अलॉटमेंट हुआ है मान लीजिए 5 मेगाहर्ट्ज का 900 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम में, तो हो सकता है कि जो टेलीकम्युनिकेशन ऑपरेटर है वो आपको ट्राई है वो ऑपरेटर को अपलिंक के लिए 890 मेगाहर्ट्ज से आठ सौ चौरानवे मेगाहर्ट्ज दे और डाउनलिंक के लिए 935 मेगाहर्ट्ज से 939 मेगाहर्ट्ज दे। तो ये तो हो गया पेयर्ड अलॉटमेंट। अनपेड अलॉटमेंट में क्या होगा? अनपेड अलॉटमेंट में आपको कॉन्टिन्यूस सेट ऑफ फ्रीक्वेंसी दे दी जाएगी, यानी कि आपको 2300 मेगाहर्ट्ज बैंड में अगर आपने 20 मेगाहर्ट्ज के लिए अप्लाई किया तो आपको 2305 मेगाहर्ट्ज से 2325 मेगाहर्ट्ज दे दिया जाए। अब इस 2305 मेगाहर्ट्ज से 2325 मेगाहर्ट्ज में आप अपने हिसाब से अपलिंक डाउनलिंक बना सकते हो, यानी हो सकता है कि 2305 से लेकर 2315 आप अपलिंक कर दो अपने लिए और 2315 से 2325 आप डाउनलिंक कर दो। तो पेयर्ड अलॉटमेंट में क्या होगा कि टेलीकम्युनिकेशन जो प्रोवाइडर है, ट्राई है, वो ट्राई आपको अपलिंक फ्रीक्वेंसी भी बताएगा, डाउनलिंक फ्रीक्वेंसी भी बताएगा और आपको उसी में अपलिंक और डाउनलिंक करना है। और अनपेयर्ड स्पेक्ट्रम अलॉटमेंट में क्या होगा कि आपको एक कंटिन्यूस सेट ऑफ फ्रीक्वेंसी दे दी जाएंगी। तो 2305 मेगाहर्ट्ज से लेकर 2325 मेगाहर्ट्ज मान लीजिए जियो को दे दी गई। अभी जियो का ये पूरा का पूरा फ्रीक्वेंसी बैंड हो गया। अब जियो इसमें 2305 से लेकर 2315 में अपलिंक कर सकता है, 2315 से 2325 में डाउनलिंक कर सकता है, या 2305 से लेकर 2315 में डाउनलिंक कर सकता है और 2315 से 2325 में अपलिंक कर सकता है। वो जियो पे डिपेंड करता है। यहां पे उस पर्टिकुलर कंपनी पे डिपेंड करेगा वो अपलिंक और डाउनलिंक किस में करना चाहता है। समझ गए? आई होप समझ में आ गया हो। ठीक है भाई, तो ये चीज है यहां पे। ओके, फिर बात करते हैं कि भाई टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क में स्पेक्ट्रम कहां से कहां तक जाता है। तो स्पेक्ट्रम जाता है 800 मेगाहर्ट्ज से 2300 मेगाहर्ट्ज तक। ठीक है भाई, 800 मेगाहर्ट्ज से 2300 मेगाहर्ट्ज तक जाएगा टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क। 2300 मेगाहर्ट्ज के ऊपर, ऊपर चले जाते हो आप, लगभग 2.4 गीगाहर्ट्ज में चले जाते हो, 2400 मेगाहर्ट्ज में चले जाते हो, तो आप वाईफाई या फिर ब्लूटूथ वाली रेंज में चले जाओगे। तो आपके ब्लूटूथ फोन के थ्रू जो डाटा आप ट्रांसफर करते हो, मेरे घर में जो वाईफाई लगा है, it is in the range of 2.4 gigahertz, और ये चीज बढ़ के अब 5G बैंड तक जा रही है। समझ गए बात को? तो जो फोन के नेटवर्क्स हैं, they are basically in the range of 800 megahertz to 2300 megahertz. जो आपके पास एएम और एफएम चैनल्स आते हैं आपके रेडियो पे, वो होते हैं 100 मेगाहर्ट्ज से 200 मेगाहर्ट्ज में। तो मतलब उनकी फ्रीक्वेंसी कम है, टेलीकॉम स्पेक्ट्रम की फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, वाईफाई और ब्लूटूथ की फ्रीक्वेंसी और ज्यादा है। अब आप यहां पे एक चीज बहुत प्रॉपर तरीके से समझ सकते हो दोस्तों, रेडियो वेव्स बहुत दूर दूर तक ट्रांसफर करी जा सकती हैं, बहुत दूर दूर तक रेडियो वेव्स का प्रोपोगेशन हो सकता है, बीच में कम टावर की जरूरत है। जब आती है बात टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क की, तो जितनी दूर रेडियो वेव्स जा सकती हैं जिसके थ्रू आपका ये एएम एफएम पकड़ता है, उतनी दूर, उससे ज्यादा दूर टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क वाली वो जा सकती है, और उससे कम दूर। अब देखिए थोड़ा सा मैं आपको अलग तरीके से समझाता हूं। फॉर एग्जाम्पल एक रेडियो वेव है, ये ऐसे जा रही है, भाई कितना लंबा डिस्टेंस ट्रेवल किया। फोन की वेव कुछ ऐसे जा रही है, ठीक है भाई, और एक वाईफाई जो कि आप घर में लगाए वो कैसे जा रही है, ऐसे जा रही है।
ठीक है, तो आप समझिए यहाँ पे हो क्या रहा है दोस्तों। जितना ज्यादा ये डिस्टेंस आपको नजर आ रहा है, ये चीज है amplitude, this thing is amplitude. जितना ज्यादा एम्पलीट्यूड है उतना ही ज्यादा उस वेव को एनर्जी चाहिए। आपके घर में अगर वाईफाई लगा है दोस्तों, आपने एक चीज ध्यान दी होगी, अगर आपके घर में वाईफाई लगा है, अगर आप वाईफाई से दूर जाते जाओगे ना, आपके फोन में वो वाईफाई नहीं पकड़ेगा। समझ गए? अगर आपके जिस कमरे में आप बैठे हो उसी कमरे में आपने अपना वाईफाई का मॉडेम लगा रखा है, बहुत अच्छे सिग्नल आएंगे। थोड़ा दूर कमरे तक भेज दोगे तो तीन सिग्नल आएंगे। अपने घर से आप बाहर निकल जाओगे, फ्लैट से बाहर निकल जाओगे, सिग्नल आने बंद हो जाएंगे। तो भाई वो वाईफाई, वो डिवाइसेस जिनकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है। अब फ्रीक्वेंसी क्या होता है? फ्रीक्वेंसी मतलब होता है कि मान लीजिए दिस इज अ रेफरेंस, इस रेफरेंस के थ्रू एक सेकंड में कितनी वेव्स, एक यूनिट ऑफ टाइम में कितनी वेव्स पास हो रही हैं, इसको बोला जाता है फ्रीक्वेंसी। ज्यादा फ्रीक्वेंसी में ज्यादा एम्पलीट्यूड होगा और ऐसी वेव्स को मेंटेन करने के लिए एनर्जी भी ज्यादा चाहिए। जब एनर्जी ज्यादा चाहिए तो ऑब्वियस सी बात है इनका जो एरिया ऑफ कवरेज होगा वो कम होगा। इसीलिए जो आपके घर में वाईफाई लगता है ना, इसका एरिया ऑफ कवरेज कम होता है। इसीलिए आपके फोन के ब्लूटूथ का एरिया ऑफ कवरेज कम होता है, क्योंकि फ्रीक्वेंसी यहाँ पे हाई होती है, एम्पलीट्यूड हाई होता है, जिसके चलते इनको बहुत दूर पहुंचाने के लिए एनर्जी ज्यादा चाहिए और एनर्जी लिमिटेड है। आपके फोन में भी एनर्जी लिमिटेड है और जो आपका मॉडेम है उसमें एनर्जी लिमिटेड है। अगर आप बात करो रेडियो वेव्स की, रेडियो वेव्स किस प्रकार से जाती हैं? रेडियो वेव्स कुछ इस प्रकार से जाती हैं। देखिए, एक ही कम एनर्जी में आप बहुत बड़ा रास्ता तय कर सकते हो। इसकी फ्रीक्वेंसी ऑब्वियसली बात कम है, इसलिए अगर आप देखिए तो रेडियो वेव्स में कभी-कभी घर घर थोड़ी ज्यादा आवाज आने लगती है, क्योंकि इनका जो एम्पलीट्यूड है कम है, इनको बहुत लंबे डिस्टेंसेस में भेजने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो कम है। वहीं पे हाई फ्रीक्वेंसी में देखिए किस तरीके से जा रहा है। यहां पे एक और चीज समझ में आएगी आपको, जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी हाई होगी ना, उतनी ही ज्यादा आप डाटा भेज सकते हो। तो जो हाई फ्रीक्वेंसी वाला यहां पे देखिए क्या लिखा है, high frequency wave has obviously travelled a lot further in the same amount of time but in a straight line. देखिए यहां पे ये वेव ऐसे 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 जा रही है। अगर आप एब्सोल्यूट डिस्टेंस की बात करोगे तो ये वाली जो वेव है हाई फ्रीक्वेंसी वाली वेव, इसने ज्यादा डिस्टेंस चला है और ये लो फ्रीक्वेंसी वाली वेव इसने कम डिस्टेंस चला है। लेकिन आप इन वेव के एम्पलीट्यूड को देख के पता चल सकते हो कि अमाउंट ऑफ डाटा जो कि हाई फ्रीक्वेंसी वाली वेव लेके चल सकती है, ये बहुत ज्यादा होगा उस अमाउंट ऑफ डाटा से जो लो फ्रीक्वेंसी वाली वेव लेके चलती हैं। अब बात यह है कि जब रेडियो वेव्स निकलती हैं तो रेडियो वेव्स में आपको आवाज सुनाई पड़ती है और कभी-कभी अगर रेडियो वेव्स ठीक से नहीं आई तो आपके रेडियो में खर्र खर्र की आवाज आने लगेगी। ओके, अब आप आ जाओ टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क पे। टेलीकॉम नेटवर्क्स में ऑब्वियस सी बात है टावर होने चाहिए, बट ठीक ठाक डिस्टेंस कवर हो जाता है। अब आप समझिए यहाँ पे अगर आपको फ्रीक्वेंसी से चीजें पता चलने लगेंगी, टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क कौन से कौन सी रेंज में काम कर रहा है? 800 मेगाहर्ट्ज से 2300 मेगाहर्ट्ज। तो मान लीजिए कोई टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क 1500 मेगाहर्ट्ज में है और यहाँ पे बात हो रही है वाईफाई की 2400 मेगाहर्ट्ज। ऑब्वियसली बात है जो 2400 मेगाहर्ट्ज वाला जो वाईफाई है ना, इसमें एनर्जी ज्यादा है। The amount of data this 2400 megahertz can carry is more, और ये 1500 मेगाहर्ट्ज वाला जो डाटा है वो थोड़ा कम है। भले आज की डेट में आपके फोन पे जो 4G है उसकी स्पीड अच्छी है, बट क्या वो 4G वाली स्पीड आपके घर में लगे वाईफाई ब्रॉडबैंड के साथ कंपेयर कर सकता है? नहीं, क्योंकि वाईफाई में जो सिग्नल निकल रहे हैं, फ्रीक्वेंसी निकल रही है, वो ज्यादा डाटा पैकेट्स को अपने साथ लेके चल सकती है। लेकिन 4G technology में जो सिग्नल्स आ रहे हैं आपके फोन में, वो उतने डाटा पैकेट्स को लेके नहीं चल सकते। इसलिए कभी भी जो 4G की स्पीड है वो आपके घर में लगे वाईफाई की स्पीड से कंपेयर नहीं कर पाते, क्योंकि वाईफाई में जो नंबर ऑफ डाटा पैकेट्स होते हैं वो बहुत ज्यादा होते हैं जो घर में आपके अंदर ब्रॉडबैंड कनेक्शन आता है। आई होप आप समझ गए होंगे। जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी बढ़ती जाएगी उतनी ज्यादा उसको मेंटेन करने के लिए एनर्जी बढ़ती जाएगी, उतना ही हायर अमाउंट ऑफ डाटा वो अपने साथ लेके जा सकती है, उतनी तेज स्पीड। समझ गए? तो ये है था दोस्तों फ्रीक्वेंसी का कंसेप्ट, एम्पलीट्यूड का concept, amount of data concept आपको समझ में आ गया होगा। अगली वीडियो से 2G, 4G, 5G ये नेटवर्क्स क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं, इसको मैं बताऊंगा। Thank you for watching, have a.